दोस्तों, पहाड़ी गणित विषय के अंदर काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। इस कारण से दोस्तों, आपको पहाड़ी हमेशा से याद होनी चाहिए। और आज की इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से आपको हम तेईस के पहाड़े को याद कराने के लिए ऐसे तीन तरीके बताएँगे जिनकी मदद से अगर आप तेईस के पहाड़े को याद करते हैं तो वह आपको काफ़ी आसान रूप से और सरल रूप में याद हो सकते हैं। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हम इसी तरह के वीडियो समय समय पर आपके लिए और अधिक लेकर आते रहें। दोस्तों, आइए आपका अधिक समय न लेंगे और वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर हम तेईस के पहाड़े की बात करें तो वह कुछ इस तरह से होगा, जैसे कि तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेत्तर, तेईस चौके बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छक्के एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस अंठे एक सौ चौरासी, तेईस नम्मा दो सौ सात, तेईस दाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों तेईस का पहाड़ा होता है। एक बार हम फिर से दोहराते हैं और आप भी हमारे साथ दोहराएँ कि तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेत्तर, तेईस चौकी बानवे, तेईस पंजा एक सौ पंद्रह, तेईस छक्के एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस नमा एक सौ चौरासी, तेईस नमा दो सौ सात, तेईस दाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को बोल सकते हैं और इसे याद कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर हम उन तीन विधियों की बात करें जिनकी मदद से आप तेईस के पहाड़े को काफ़ी सरल रूप में लिख सकते हैं और याद करते हैं, तो उनमें से प्रथम विधि होगी गुणन विधि के आधार पर तेईस के पहाड़े को लिखना और याद करना। दोस्तों आपको गुणन विधि के आधार पर तेईस के पहाड़े को कुछ इस तरह से लिखना होगा, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यानी तेईस को एक से गुना करते हैं तो तेईस आते हैं। इसके बाद में आप जब तेईस को दो से गुना करते हैं तो छियालीस आएंगे, तेईस को तीन से गुना करते हैं तो गुणेतर आएंगे। और इसी तरह से आपको गुना करते हुए जाना है और तेईस का पाड़ा बन जाएगा। जैसे तेईस को चार से गुना करते हैं तो बानवे आते हैं, तेईस को पाँच से गुना करते हैं तो एक सौ पंद्रह आते हैं, तेईस को छः से गुना करते हैं तो एक सौ अड़तीस आते हैं, तेईस को सात से गुना करते हैं तो एक सौ इकसठ आते हैं, तेईस को आठ से गुना करते हैं तो एक सौ चौरासी आते हैं, तेईस को नौ से गुना करते हैं तो दो सौ सात आते हैं, तेईस को दस से गुना करते हैं तो दो सौ तीस आते हैं। इस तरह से दोस्तों आप गुना करते हुए तेईस के पहाड़े को लिख सकते हैं। और इसे याद करने के लिए आपको कुछ इस तरह से बोलना होगा, जैसे कि तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेतर, तेईस चौके बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस अंठे एक सौ चौरासी, तेईस नमा दो सौ सात, तेईस ढाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को लिख सकते हैं और याद कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नंबर टू विधि की बात करें तो वह योग विधि होगी और योग विधि के आधार पर आप तेईस के पहाड़े को कुछ इस तरह से लिख सकते हैं, जैसे कि तेईस में जीरो जोड़ते हैं तो तेईस आते हैं और ये जो संख्या आती है उसे वापस से तेईस में जोड़ना है, यानी तेईस प्लस तेईस तो वह छियालीस आएंगे और इसके बाद में आपको तेईस में छियालीस जोड़ना है तो गुणेतर आएंगे, तेईस में गुणेतर जोड़ना है तो बानवे आएंगे, तेईस में बानवे जोड़ना है तो एक सौ पंद्रह आएंगे और इसी तरह से आपको जोड़ते हुए जाना है और तेईस का पाड़ा बन जाएगा। जैसे तेईस में एक सौ पंद्रह जोड़ने से एक सौ अड़तीस आते हैं, तेईस में एक सौ अड़तीस जोड़ने से एक सौ इकसठ आते हैं, तेईस में एक सौ इकसठ जोड़ने से एक सौ चौरासी आते हैं, तेईस में एक सौ चौरासी जोड़ने से दो सौ सात आते हैं, तेईस में दो सौ सात जोड़ने से दो सौ तीस आते हैं। और इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को लिख सकते हैं और इसे याद कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसे याद करने के लिए आपको तेईस का पहाड़ा कुछ इस तरह से बोलना होगा, जैसे कि तेईस एकम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेतर, तेईस चौके बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस अंठे एक सौ चौरासी, तेईस नमा दो सौ सात, तेईस ढाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को याद कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों नंबर थ्री विधि की बात करें तो वह गुणन और योग विधि का सरल रूप माना जाता है, जिसके अंदर आपको दो तरह की विधि देखने को मिलती है। अगर पहली विधि की बात करें तो वह गुणन विधि होगी और गुणन विधि के आधार पर आपको तेईस का पहाड़ा कुछ इस तरह से लिखना होगा और बोलना होगा, जैसे तेईस एकम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेतर, तेईस चौके बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस अंठे एक सौ चौरासी, तेईस नमा दो सौ सात, तेईस ढाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को लिख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसी विधि के अंदर अगर योग विधि की बात करें तो उसके अंदर आपको तेईस का पहाड़ा कुछ इस तरह से लिखना होगा, जैसे कि तेईस को एक बार जोड़ते हैं यानी केवल एक बार तो वह तेईस आएंगी और तेईस को दो बार जोड़ते हैं यानी तेईस प्लस तेईस तो वह छियालीस बन जाते हैं। इसके बाद में तेईस को तीन बार जोड़ते हैं यानी तेईस प्लस तेईस प्लस तेईस तो वह गुणेतर आते हैं और इसी तरह से आपको जोड़ते हुए जाना है और तेईस का पहाड़ा बन जाएगा। जैसे तेईस को चार बार जोड़ते हैं तो बानवे आते हैं, तेईस को पांच बार जोड़ते हैं तो एक सौ पंद्रह आते हैं, तेईस को छः बार जोड़ते हैं तो एक सौ अड़तीस आते हैं, तेईस को सात बार जोड़ते हैं तो एक सौ इकसठ आते हैं, तेईस को आठ बार जोड़ते हैं तो एक सौ चौरासी आते हैं, तेईस को नौ बार जोड़ते हैं तो दो सौ सात आते हैं, तेईस को दस बार जोड़ते हैं तो दो सौ तीस आते हैं। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को लिख सकते हैं। और इसे याद करने के लिए आपको कुछ इस तरह से बोलना होगा, जैसे तेईस से कम तेईस, तेईस दूनी छियालीस, तेईस तिया गुणेतर, तेईस चौके बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस छक्का एक सौ अड़तीस, तेईस संते एक सौ इकसठ, तेईस अंटे एक सौ चौरासी, तेईस नमा दो सौ सात, तेईस दाई दो सौ तीस। इस तरह से दोस्तों आप तेईस के पहाड़े को याद कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपने जाना कि आप किन तीन तरह की वीडियो की मदद से तेईस के पहाड़े को काफ़ी आसान रूप से याद कर सकते हैं। अगर आपको जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इसी तरह की वीडियो आपके लिए समय समय पर और अधिक लेकर आते रहें।